हेलो फ्रेंड्स, मैं Jharna Mathur, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि ठुमरी गायकी क्या होती है और ये कहाँ कहाँ पे इसका चलन ज़्यादा है और किन किन रागों में ये गाई जाती है। तो ठुमरी गायकी एक श्रृंगार रस प्रधान शैली है। इसमें ख्याल की अधिक चप से अधिक चपलता पाई जाती है और इसमें सौंदर्य का अधिक बोध किया जाता है। ठुमरी में गायन के लिए एक विशेष तरीके के गला तैयार होना चाहिए। इसमें हम भावों को विभिन्न तरीके से प्रकट करते हैं। शब्द आपके कम होंगे लेकिन उनको विभिन्न तरीके से भावों के द्वारा व्यक्त करने की कला ही ठुमरी की खास विशेषता होती है। ठुमरी खमाज, देश, तिलक कामोद, तिलंग, पीलू, काफ़ी, भैरवी और झिंझोटी, खमाज जैसे रागों में गाई जाती है। इसके साथ दीपचंदी ताल बजाई जाती है। और जब हम पूरी गायकी गा लेते हैं, यानी पूरा ठुमरी को हम गा लेते हैं, उसके बाद जब हम फिर से स्टार्ट करते हैं तब कहरवा की ताल स्टार्ट हो जाती है। और इसमें जो भाव होते हैं उनको आप विभिन्न तरीके से विभिन्न सौंदर्य के साथ आप जो प्रस्तुत करेंगे वही इसकी विशेषता होती है। बनारस की, उत्तर प्रदेश की और पंजाब की ठुमरियाँ जो है बहुत ही फेमस होती हैं। यहाँ पे जो है बनारस, लखनऊ, पंजाब की जो ठुमरियाँ हैं उनमें विशेषता बहुत पाई जाती है कि उनमें बारीकियाँ, शब्दों को प्रदर्शन करने का तरीका अत्यंत सुंदर होता है और मधुरता के साथ इसमें प्रस्तुति की जाती है। अगर इसका आविष्कार के बारे में अगर जाना जाए कि ठुमरी का आविष्कार किसने किया, तो लखनऊ के जो आखिरी नवाब थे वाजिद अली शाह अख्तर पिया ने इनका ठुमरी गायकी का आविष्कार किया था। बहुत ही सुंदर श्रृंगार रस प्रधान, भाव प्रधान गायन शैली है। अगर हम इसमें क्वेश्चंस देखें COMPETITION के हिसाब से कि ठुमरी गायकी किसे कहते हैं, तो एक तो क्वेश्चन का आंसर यही बन जाता है कि ख्याल गायकी से अधिक चंचल जो गायन शैली है उसको हम ठुमरी कहते हैं। ठुमरी का आविष्कार किसने किया? लखनऊ के आखिरी नवाब जो थे वाजिद अली शाह, अली खां अख्तर पिया ने, उन्होंने इसका आविष्कार किया। तीसरा क्वेश्चन बनता है कि ये कहाँ कहाँ प्रसिद्ध हैं, कहाँ की ठुमरियाँ विशेष रूप से प्रसिद्ध हैं, तो वो आपकी बनारस, लखनऊ और पंजाब की जो ठुमरियाँ हैं वो बहुत अधिक प्रसिद्ध हैं।
इसमें जो है किस चीज़ का प्रदर्शन किया जाता है, यानी श्रृंगार रस का है, गायकी है। और इसके साथ कौन सी ताल बजती है? दीपचंदी ताल बजती है। लेकिन जब हम पूरा स्थायी और अंतरा गा लेते हैं, इसके दो ही भाग होते हैं, स्थायी और अंतरा। और जब हम इसको गा के पुनः फिर गीत को प्रारंभ करते हैं तो उसके बाद इसमें फिर कहरबा ताल लग जाती है। इसकी खासियत यह है कि इसमें गायक और वादक दोनों को अपना पूरी कला दिखाने का अवसर प्रदान होता है। इसमें गायक भी अपने भावों को विभिन्न तरीके से प्रदर्शित कर सकता है और तबला भी अपने, तबला वादक भी अपने तबले पे विभिन्न विभिन्न बोलों को बजाकर अपनी सुंदरता, अपनी भावों को प्रदर्शन कर सकता है। लेकिन सम पे दोनों को ही मिलना होता है। तो ये तो इसकी विशेषता हो गई और इसके क्वेश्चंस हो गए। अब इसको गाने का एक तरीका है कि एक तिलंग राग में जो है एक बहुत फेमस ठुमरी बनी है है सभी लोगों ने, काफ़ी लोगों ने, उस्तादों ने, गुरुओं ने गाई है हमारे। तो उसका एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपके सामने पेश कर देती हूँ। थोड़ा सा ये, क्योंकि तो अकम्पनिस्ट तो है नहीं, मैं आपको एक तरीका बता देती हूँ कि किस तरीके से इसको गाया जाता है। तो राग तिलंग में तोरे नैना जादू भरे, तोरे नैना जादू भरे, तोरे नैना जादू जादू भरे, तोरे नैना जादू जादू भरे, तोरे नैना जादू भरे, तिहारे बलम तोरे सर की कसम, तोरे सर की कसम, तोरे बलम तोरे नैना आ जादू जादू भरे तोरे नैना जादू। तो ये एक प्रकार है, इसको इस तरीके से गाया जाता है, इसके मैं भावों को प्रदर्शित किया जाता है और इसमें राग की शुद्धता का कम ध्यान दिया जाता है। इसमें इसका मेन मकसद है कि सौंदर्य उत्पन्न हो सके। तो इसमें सौंदर्य उत्पन्न करने के लिए भिन्न भिन्न रागों की छाया को भी इसमें डाला जाता है। तो आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। Thank you.